सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री सरवीण चौधरी ने आज यहां कहा कि प्रदेश सरकार द्वारा महत्वाकांक्षी योजना शगुन को पूरे प्रदेश में लागू कर दिया गया है। इस योजना के अंतर्गत विवाह अनुदान के रूप में इकतीस हजार रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। इस संबंध में यहां अधिसूचना जारी कर दी गई है। अधिसूचना के अनुसार यह योजना प्रदेश भर में लागू कर दी गई है।
shagun yojana के तहत बीपीएल परिवार से संबंधित ऐसे माता पिता या संरक्षक या फिर स्वयं लड़की, यदि उसके माता पिता जीवित नहीं हैं या लापता है, को शादी के लिए वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। योजना के तहत लड़की की आयु 18 वर्ष से अधिक और वह himachal pradesh की स्थायी निवासी होनी चाहिए। यदि लड़की का विवाह ऐसे लड़के से होता है जो himachal pradesh का स्थायी निवासी नहीं है, तब भी वह विवाह अनुदान के लिए पात्र होगी। shagun yojana के तहत लाभ प्राप्त करने के लिए लड़की के माता-पिता या अभिभावकों द्वारा या बेसहारा होने की स्थिति में लड़की द्वारा स्वयं संबंधित बाल परियोजना अधिकारी, प्रभारी नारी सेवा सदन अथवा बालिका आश्रम के अधीक्षक को निर्धारित प्रपत्र पर आवेदन करना होगा। यहाँ अधिकारी आवेदन का सत्यापन करेंगे। संबंधित जिला कार्यक्रम अधिकारी विवाह अनुदान स्वीकृत करने के लिए सक्षम अधिकारी होंगे। shagun yojana के तहत यह प्रावधान किया गया है कि शादी की प्रस्तावित तारीख से दो महीने पहले राशि का भुगतान किया जा सकता है। यदि विवाह पहले ही हो चुका है तो विवाह के छः महीने के भीतर भी आवेदक अनुदान राशि के लिए आवेदन कर सकता है। यदि आवेदक राशि के छः माह के बाद आवेदन करता है तो आवेदन को स्वीकार नहीं किया जाएगा। अनुदान राशि संबंधित आवेदक के बैंक खाते में स्थानांतरित की जाएगी।